Hi दोस्तों, आप सबका स्वागत है आप सबके अपने चैनल ARHAAN ENTERTAINMENT और मैं हूं राशि शेख। तो आज मैं जिस मूवी के बारे में बात करूंगा, इस मूवी का नाम है the knight before Christmas. ये मूवी रिलीज हुई है नेटफ्लिक्स पे और ये दोनों लैंग्वेज में रिलीज हुई, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में। मूवी की लेंथ सिर्फ डेढ़ घंटे की है। इस मूवी डायरेक्ट किया है मोनिका मिचेल ने और इसमें हमें नजर आती है वेनेसा हडजेस और जोश व्हाइट हाउस। मूवी की कहानी शुरू होती है इंग्लैंड से। इंग्लैंड का एक टाउन है और इसका टाइमलाइन बताया गया थर्टीन थर्टी फोर के। वहां का एक नाइट यानी कि शूरवीर अपने भाई के साथ एक दिन शिकार पर निकलता है, तो रास्ते में दोनों भाई अलग हो जाते हैं। तो बड़ा भाई होता है जो इस कहानी का मेन हीरो है, उसका नाम है सर कोल। उसको मिलती है एक बुढ़िया। बुढ़िया उसे बोलती है कि तुम्हारी जिंदगी का एक लक्ष्य है जिसे तुम पालोगे तो तुम एक बढ़िया नाइट यानी कि बढ़िया शूरवीर कहलाओगे। तो वो सोचता है कि मेरी जिंदगी में ऐसा क्या लक्ष्य है जिसे मैं पाना चाहता हूँ। तो वो ये समझता ही है, लेकिन तभी वो बुढ़िया उसे एक डायमंड देती है। डायमंड को जैसे ही वो छूता है तभी वो तभी वो टेलीपोर्ट हो जाता है। टेलीपोर्ट होके वो पहुंचता है दो हज़ार उन्नीस में। दो हज़ार उन्नीस में उसकी मुलाकात होती है ब्रुक से। ब्रुक के बारे में हमें मेकर्स ने इतना ही बताया कि वो एक हाई स्कूल की टीचर है, लेकिन वो प्यार पर भरोसा नहीं करती। उसके साथ से प्यार वार ऐसे कुछ भी नहीं होता और सबकी सब किताबी बातें हैं। असल जिंदगी में कोई सच्चा प्यार नहीं करता है। तो बस आगे आपको यही देखना है कि क्या सर कोल अपने मिशन को हासिल कर पाता है और जो ब्रुक की जो सोच है प्यार को लेकर, क्या उसकी सोच बदल पाती है। ये जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी, the knight before Christmas. अब मैं बताता हूँ आपको कि ये मूवी मुझे कैसे लगी। यार मैं आप लोगों को सीधी बताऊं, ये मूवी स्वीट और सिंपल सी बनाई गई एक लव स्टोरी है। इस मूवी में कुछ भी ऐसे बड़े एक्शन सीन्स या कुछ भी मैजिकल चीज देखने को नहीं मिली है। ये मूवी बच्चों को नजर में रखते बनाई गई है। तो मेरे हिसाब से मैं इतना ही बोलूँ कि मुझे तो ये डिसेंट लगी, ना ज्यादा अच्छी लगी ना ज्यादा खराब लगी। मेरे हिसाब से ये आप एक टाइम जरूर देख सकते हो अगर आप लोग लव स्टोरी पसंद है तो। अब मैं बात करता हूँ परफॉर्मेंस की, तो परफॉर्मेंस में मुझे जोश व्हाइट हाउस का परफॉर्मेंस अच्छा लगा एज सर कोल, और ब्रुक के रोल में वेनेसा हडजेस भी बहुत अच्छी लग रही थी। डायरेक्शन भी ओके है और जितने भी सिनेमेटोग्राफी है मुझे ऐसा लगता है कि कहीं पे भी आपको फेक नहीं लगे। जितने भी स्नो के सीन्स है बहुत अच्छे लगेंगे। तो बस ये कलरफुल सिंपल लव स्टोरी लगी मुझे, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं लगी। अगर आपको ये मूवी देखना है तो आप इसे नेटफ्लिक्स पर देख सकते हो। ये हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज अवेलेबल है। और सबसे अच्छी बात है कि सिर्फ डेढ़ घंटे की मूवी है और आपको कहीं पे भी बोर नहीं करती है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। देखो मैं आपको पहले ही बोल रहा हूँ, ये एक स्वीट एंड सिंपल सी मूवी है, तो ज्यादा दिमाग मत चलाना इस मूवी को देखते हुए, क्योंकि जब मूवी शुरुआत होती है तो आपको तभी समझ जाओगे कि इस मूवी में हमें लास्ट में क्या बताने वाला है। तो काफी प्रिडिक्टेबल स्टोरी होने के बावजूद जो इसमें छोटे छोटे मोमेंट्स बताए, वो मोमेंट्स आपके चेहरे पे स्माइल लेकर आते हैं और कुछ नहीं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगर तो मैं मिलूं आपसे कल किसी नए वीडियो में। Till then.